नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel jardhari classes में। दोस्तों, उत्तराखंड सामान्य ज्ञान की इस ऑनलाइन कोर्स सीरीज में आज हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं टिहरी राज्य आंदोलन के बारे में। यहाँ पे 1815 से लेकर और यहाँ पे उन्नीस सौ उनचास तक जब टिहरी राज्य क्या हुआ था, टिहरी रियासत जब स्वतंत्र हुई थी, तो यहाँ पे जितने भी आंदोलन इसके बीच हुए थे 1815 से लेकर उन्नीस सौ उनचास तक, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे आज डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, हम आपके ला रखे हैं उत्तराखंड जीके ऐप, जिसमें आपको उत्तराखंड सामान्य ज्ञान detail notes, Uttarakhand GK MCQ practice set और Uttarakhand competitive exam previous year paper आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। तो आपको जाना है अपने गूगल प्ले स्टोर में और यहाँ पे सर्च करना है उत्तराखंड जीके ऐप। यार यहाँ पे उत्तराखंड जीके ऐप आपको सर्च करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो उत्तराखंड जनरल नॉलेज 2020 के नाम से हमारा ऐप है और एस जे ग्रुप का ऐप है। तो इस ऐप को आपको इस क्लिक करना है और इसको आपने इंस्टॉल कर देना है और इसका आपको लुत्फ़ उठाना है। और अगर आपको ये ऐप अच्छा लगता है तो इसको आपको 5 रेटिंग देनी है और साथ ही साथ इसके बारे में कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें। दोस्तों, तो आज हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं टिहरी राज्य आंदोलन के बारे में कि किस पर यहाँ पे 1815 से लेकर और उन्नीस सौ उनचास तक जो जो आंदोलन हुए यहाँ पे टिहरी में, वो टिहरी रियासत में, वो हम सारे यहाँ पे डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले एक रिक्वेस्ट आपसे कि जो हमारी उत्तराखंड सामान्य ज्ञान ऑनलाइन कोर्स सीरीज चल रही है, इसके बारे में कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें। दोस्तों, तो यहाँ पे टिहरी रियासत जो कि जब यहाँ पे 1815 में यहाँ पे टिहरी रियासत बनी थी, जब क्या हुआ था कि उससे पहले यहाँ पे 1815 से पहले यहाँ पे गोरखाओं का शासन था और फिर जो प्रद्युम्न शाह के पुत्र थे सुदर्शन शाह, उन्होंने अंग्रेज़ों के माध्यम से यहाँ पे गोरखाओं को यहाँ से खदेड़ा और फिर अंग्रेज़ों ने क्या किया कि टिहरी रियासत का हिस्सा दिया था सुदर्शन शाह को, उस टिहरी रियासत का राजा बनाया था और खुद यहाँ पे कुमाऊँ में और गढ़वाल के कुछ हिस्सों में उन्होंने अपने पास रखे थे, खुद वहाँ पे शासन किया था। और साथ ही साथ अंग्रेज़ों ने यहाँ पे क्या किया था कि सकलाना पट्टी के दो माफीदार थे, शिवराम व काशीराम, उन्होंने सकलाना क्षेत्र के इनको दे दिया, शिवराम और काशीराम को। बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्होंने क्या किया था कि जो शिवराम और काशीराम थे जो सकलाना के थे, इन्होंने जब अंग्रेज़ों ने गोरखाओं के साथ युद्ध लड़ा था और गोरखाओं को परास्त किया था, तो इन्होंने उस युद्ध में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और अंग्रेज़ों को यहाँ पे साथ दिया था। तो इसलिए इन्होंने क्या कर दिया, अंग्रेज़ों ने सकलाना क्षेत्र दे दिया किसको, शिवराम और काशीराम को, कि वो वहाँ से वहाँ की जनता से कर ले सकते हैं, वहाँ की जनता पे मतलब एक तरफ से वो शासन कर सकते हैं। और एक दे दिया टिहरी रियासत का, का जो हिस्सा था वो किसको दे दिया, वो दे दिया यहाँ पे सुदर्शन शाह को। अब जैसे यहाँ पे शिवराम और काशीराम बन गए यहाँ पे थोकदार सकलाना क्षेत्र के, तो उन्होंने वहाँ की जनता पे अपनी शक्तियों का दुरुपयोग करना शुरू कर दिया और वहाँ की जनता से उन्होंने बहुत सारे कर वहाँ पे वसूलने वो लग गए और वहाँ की जनता परेशान हो जाती है और फिर इनको इनका यहाँ पे विद्रोह करना शुरू कर देती है वहाँ की जनता। इनमें से एक प्रमुख विद्रोह था अठुर विद्रोह, इसको टिहरी रियासत का प्रथम विद्रोह भी के नाम से भी जाना जाता है। तो अठारह सौ इक्यावन में ये होता है और ये होता है तिहाड़ करके विद्रोह के कारण एक तिहाड़ कर लिया जाता वहाँ की जनता से। तो इस तिहाड़ कर के विद्रोह में वहाँ की जनता ने अठारह सौ इक्यावन इक्यावन में एक विद्रोह शुरू किया, जिसको अठूर विद्रोह के नाम से जाना गया। और इसका नेतृत्व किया था वहाँ पे श्री बद्री सिंह असवाल ने। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको नोट करना है कि श्री बद्री सिंह विश्वाल ने यहाँ पे असवाल, श्री बद्री सिंह असवाल ने अठूर विद्रोह का यहाँ पे विरोध किया था, उसका नेतृत्व किया था। उसके बाद होता है यहाँ पे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पूरे भारत में फैलती है और साथ ही साथ कुमाऊं में भी काफ़ी हद तक फैल जाती है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, यानी कुमाऊं में बहुत सारे प्रभाव देखने को मिलते हैं। मैंने जो पिछली वीडियो बनाई थी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के प्रभाव उत्तराखंड में, तो उसमें मैंने सारी जानकारी दे रखी है आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में। तो जिसने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो उस वीडियो को जाके आप जरूर देखिएगा। लेकिन गढ़वाल में कोई भी यहाँ पे इफेक्ट नहीं पड़ता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का, क्योंकि जो यहाँ के जो पंवार वंश के शासक थे वो ये समझते थे कि यहाँ पे अंग्रेज़ों ने उनका एक तरफ से साथ दिया और गोरखाओं को यहाँ से भगाए और हमें टिहरी रियासत का राज्य सौंपा, और उसको एक एहसान मानते थे कि अंग्रेज़ों ने उन पर एक एहसान किया, इसलिए उन्होंने कभी भी अंग्रेज़ों का यहाँ पे विरोध नहीं किया कभी भी, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का गढ़वाल में कोई भी प्रभाव यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है। उसके बाद होता है बारह आना बीसी भूमि व्यवस्था लागू होती है अठारह सौ इकसठ में। बहुत ही इंपॉर्टेंट, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। अब ये क्या थी बारह आना बीसी भूमि व्यवस्था अठारह सौ इकसठ में हेनरी, जो तत्कालीन कुमाऊं के कमिश्नर थे हेनरी रैमजे, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भी कमिश्नर कौन थे, हेनरी रैमजे, और अठारह सौ इकसठ में तो हेनरी रैमजे ने यहाँ पे जो कि कुमाऊं के तत्कालीन कमिश्नर थे, उन्होंने टिहरी रियासत में बारह आना बीसी भूमि व्यवस्था यहाँ पे लागू की। अब ये क्यों की, ये क्यों की कि अठारह सौ जो, जो अठारह सौ इक्यावन में अठूर विद्रोह उत्पन्न हुआ था उसको दबाने के लिए, जनता को थोड़ा खुश करने के लिए बारह आना बीसी भूमि व्यवस्था टिहरी रियासत में आकर हेनरी रैमजे ने यहाँ पे लागू की, ताकि वहाँ की जनता थोड़ी खुश हो सके। वहाँ की जनता मतलब जो कुछ नियम बनाए उसने भूमि से संबंधित या कर से संबंधित, ऐसे कुछ नियम बनाए कि वहाँ पे थोड़ी जनता को प्रलोभन, प्रलोभन वहाँ पे दिया गया। और इसके बाद जनता का जो विद्रोह शुरू हो गया था एक अठारह सौ इक्यावन में अठोर विद्रोह, वो थोड़ा यहाँ पे कम हो गया था इसके कारण, इसलिए यहाँ पे हेनरी रैमजे ने ये व्यवस्था यहाँ पे लागू की अठारह सौ इकसठ में। तो ये आपको नोट कर देना है कि ये हेनरी रैमजे ने लागू की है। उसके बाद इसके बीच तो कोई ज़्यादा विशेष आंदोलन मिलता नहीं है टिहरी रियासत में, लेकिन फिर यहाँ पे वन नीति लागू की जाती है उन्नीस सौ सत्ताईस अट्ठाईस में। और इस टाइम जो पंवार वंश के शासक थे टिहरी रियासत में वो थे नरेंद्र शाह। बहुत ही महत्वपूर्ण है ये आपको नोट करना है। नरेंद्र शाह यहाँ पे इस टाइम शासक थे टिहरी रियासत में। तो ये क्या करते हैं, यहाँ पे वन नीति लागू कर देते हैं। और इस वन नीति के अंतर्गत ये क्या करते हैं कि जंगलों का सीमाकरण यहाँ पे किया जाता है, यानी कि जो गांव के आस पड़ोस में जो जंगल रहते थे उसमें क्या करते हैं, गांव वाले लकड़ी काटने जा सकते थे, चारा अपने पशुओं के लिए चारा लेने जा सकते थे या अपने पशुओं को वहाँ पे भेज सकते थे। लेकिन जैसे ही जंगलों का सीमाकरण किया जाता है वन नीति उन्नीस सौ सत्ताईस अट्ठाईस के अंतर्गत, तो यहाँ पे इस वन नीति के अंतर्गत एक सीमा बनाई जाती है जिसमें कि गांव वालों के भी बहुत सारे जंगल आ जाते हैं। और इसमें नियम बनाए जाते हैं कि न तो वहाँ पे गांव वाले लकड़ी काटने जा सकते हैं, न ही अपने पशुओं के लिए चारा लेने जा सकते हैं, न ही वो अपने पशुओं को वहाँ पे भेज सकते हैं। तो इसका फिर यहाँ की जनता पे बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है, क्योंकि पहाड़ की जनता तो वनों पे ही निर्भर है। उनके पशु हो गए, लकड़ियाँ वहाँ से लाते हैं, मतलब खाने में लकड़ियों से पकाते हैं उस टाइम। तो सारी व्यवस्था जो थी टिहरी रियासत में, जो भी पहाड़ी लोग थे यहाँ पे सब पहाड़ में ही रहते थे, तो निर्भर थे एक किस्म से, एक तरफ से वो वनों पर। लेकिन जैसे यहाँ पे वन नीति लागू की जाती है तो इनके जीवन में बहुत बड़ा प्रभाव देखने को यहाँ पे मिलता है और इसको सह नहीं पाते और यहाँ पे राजा की जो वन नीति है उसका यहाँ पे विरोध करना शुरू कर देते हैं। अलग अलग जगह से यहाँ पे विरोध उठने शुरू हो जाते हैं और फिर वो जाते हैं राजा के पास अपनी मांग को लेकर कि इसको वन नीति को एक किस्म से हटाया जाए। और राजा के पास जैसे वो जाते हैं तो राजा कहते हैं, राजा का जवाब आता है अपने पशुओं को, मतलब वो राजा के पास जाते हैं कि अब हमारे पशु क्या खाएंगे और कहाँ जाएंगे। तो राजा बोलते हैं उनको कि अपने पशुओं को ढंगार में फेंक दो। क्या बोलते हैं राजा? ढंगार में फेंक दो। ढंगार का मतलब होता है कि अपने पशुओं को पहाड़ में गिरा दो या कहीं फेंक दो। तो ये इस प्रकार जब राजा कहते हैं तो जनता के मन में एक आक्रोश उत्पन्न हो जाता है इस प्रकार की बातों से। उसके बाद यहाँ पे देखने को मिलता है टिहरी रियासत में तिलाड़ी कांड या रवाई कांड, बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके बारे में एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो तिलाड़ी कांड हुआ था 30 मई 1930 को, इसको रवाई कांड के नाम से भी जाना जाता है। अब ये क्यों होता है कि जो वन नीति जो राजा ने लागू की थी उस पर राजा ने जनता की जो राय थी या जनता की जो बात थी उसको उसने अनसुना कर दिया, इसलिए यहाँ की जनता पे बहुत ज़्यादा क्या आ गया, उन पे बहुत ज़्यादा आक्रोश उनके मन में उठ जाता है। और फिर वो यहाँ पे एक सभा बुलाते हैं वहाँ पे तिलाड़ी के मैदान में यमुना नदी के तट पर, और यहाँ पे भीड़ इकट्ठी हो जाती है। लेकिन माना जाता है कि जब ये कांड हुआ था तो इस टाइम जो यहाँ का राजा था नरेंद्र शाह, वो गया था यूरोप की यात्रा पे। कहाँ वो गया था? वो गया था यूरोप यात्रा पे, और उसकी अनुपस्थिति में ये यहाँ पे सभा इकट्ठी होती है। और इस निहत्थी सभा पे जो यहाँ के लोग थे वो बिल्कुल, उनके पास कोई अस्त्र शस्त्र थे नहीं, वो बिल्कुल निहत्थे थे। तो यहाँ पे नरेंद्र शाह के जो दीवान थे चक्रधर जुयाल, वो इस सभा पे क्या कर देते हैं, गोली चलाने का आदेश देते हैं अपनी सेना को, और इनकी सेना यहाँ पे इन निहत्थे लोगों को लोगों पर क्या कर देती है, गोलियां चला देती है। और इस घटना को, यानी किस घटना को, रवाई कांड या तिलाड़ी कांड की घटना को कहा जाता है उत्तराखंड का जलियांवाला बाग हत्याकांड। जैसे कि जनरल डायर ने जब जलियांवाला बाग हत्याकांड में सभा हो रही थी तो उस भीड़ पर चलाई थी जनरल डायर ने गोलियां उन निहत्थे लोगों लोगों पर। तो वैसे यहाँ पे जो दीवान थे नरेंद्र शाह के चक्रधर जुयाल, वो भी जो तिलाड़ी कांड के मैदान में जो जनता या जो भीड़ जमा हुई थी उस पर गोलियां चला देते हैं। तो इसलिए इस कांड को कहा जाता है उत्तराखंड का जलियांवाला बाग हत्याकांड। और जो चक्रधर जुयाल है उनको कहा जाता है उत्तराखंड का या टिहरी का जनरल डायर। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें आपको नोट कर देनी है। तो इस प्रकार यहाँ पे तिलाड़ी कांड हो जाता है और जिसको उत्तराखंड या टिहरी का जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा जाता है।
उसके बाद क्या होता है कि यहाँ पे टिहरी राज्य आंदोलन में एंट्री होती है श्रीदेव सुमन की, और यहाँ से टिहरी राज्य आंदोलन एक अलग ही लेवल पर पहुँच जाता है, एक अलग ही पकड़ जो स्पीड थी उसकी एक अलग ही क्या हो जाता है, दौर यहाँ पे शुरू हो जाता है। तो श्रीदेव सुमन क्या करते हैं यहाँ पे कि 1938 में दिल्ली में अखिल भारतीय पर्वतीय जन सम्मेलन का आयोजन होता है। कब होता है दिल्ली में अखिल भारतीय पर्वतीय जन सम्मेलन का आयोजन? 1938 में। इसमें उत्तराखंड से लेते हैं एक तो श्रीदेव सुमन यहाँ पे पार्टिसिपेट करते हैं और एक करते हैं बद्रीदत्त पांडे। तो श्रीदेव सुमन यहाँ पे टिहरी रियासत की जो जनता थी उसके बारे में वहाँ पे अपनी बात रखते हैं उस सम्मेलन में। टिहरी रियासत की जो जनता है उनकी समस्याओं की वहाँ पे बात को रखते हैं। उसके बाद 1938 में होता है श्रीनगर में एक राजनीतिक सम्मेलन जिसकी अध्यक्षता कर रहे थे जवाहरलाल नेहरू, इसकी अध्यक्षता कर रहे थे। तो श्रीदेव सुमन ने इस जो यहाँ पे जो राजनीतिक सम्मेलन था श्रीनगर में हो रहा, इसमें क्या किया था कि उत्तराखंड एक पृथक राज्य बने। ठीक है, यहाँ से शुरू हो जाता है उत्तराखंड। उत्तराखंड तो पृथक राज्य बहुत लेट में बना था, लेकिन शुरुआत स्वतंत्रता, जब भारत देश को स्वतंत्रता मिली थी उससे पहले से ही यहाँ के लोगों ने सोच लिया था कि उत्तराखंड एक पहाड़ी राज्य बनना चाहिए, इसको पहाड़ी राज्य का दर्जा मिलना चाहिए और ये एक क्या बनना चाहिए, क्योंकि यहाँ की जो पहाड़ है उन उस उसकी क्या है अलग परिस्थितियाँ हैं मैदान के अकॉर्डिंग। तो उन लोगों ने पहले ही सोच लिया था, वो दूरदर्शिता के माध्यम से उन्होंने पहले ही सोच लिया था कि यहाँ का राज्य क्या बनना चाहिए, एक अलग राज्य बनना चाहिए। तो श्रीदेव सुमन ने वो मांग 1938 में उठा दी थी जब श्रीनगर में राजनीतिक सम्मेलन हुआ था और जवाहरलाल नेहरू इसकी अध्यक्षता कर रहे थे। उसका 1938 में श्रीदेव सुमन ने गढ़देश सेवा संघ नामक एक संगठन बनाया और इसका नाम बाद में क्या पड़ गया था, हिमालय सेवा संघ पड़ा था। उसके बाद श्रीदेव सुमन उन्नीस सौ उनचालीस में यहाँ पे स्थापना करते हैं टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना। वो कहाँ करते हैं, देहरादून में। ठीक है, ये आपको नोट करना है कि देहरादून में श्रीदेव सुमन टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना उन्नीस सौ उनचालीस में करते हैं। और इसका मुख्य उद्देश्य होता है कि जो टिहरी में राजा का शासन है उसको खत्म किया जाए और यहाँ पे टिहरी की जनता को स्वतंत्र किया जाए। और इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं उनके साथी नागेंद्र सकलानी हो गए, भोलदत्त हो गए, गोविंद भट्ट जी हो गए। तो बहुत सारे लोग थे, इन्होंने इसमें टिहरी राज्य प्रजामंडल में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। उसके बाद जैसे ही श्रीदेव सुमन यहाँ पे टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना करते हैं तो 1941 में श्रीदेव सुमन को गिरफ्तार कर लिया जाता है और यहाँ पे इनको जेल में भेजा जाता है, लेकिन उसके कुछ समय पश्चात उनको रिहा भी किया जाता है। लेकिन फिर क्या होता है कि 27 दिसंबर 1943 को, कभी हुआ था 27 दिसंबर 1943 को श्रीदेव सुमन को चंबा खाल में गिरफ्तार कर लिया गया और उन पर वहाँ पे उसके बाद उन पर बहुत सारे अत्याचार किए गए। तो कहाँ उनको गिरफ्तार कर लिया गया था, चंबा खाल में यहाँ पे गिरफ्तार इनको किया गया था। और 3 मई से वो शुरुआत करते हैं यहाँ पे अपने आमरण अनशन की। उसके बाद वो कुछ खाते पीते बिल्कुल नहीं है, कुछ पीते नहीं है। तो 3 मई 1944 को उन्होंने वो घोषणा की थी कारावास में कि मैं अब यहाँ पे आमरण अनशन शुरू कर देता हूँ।
जो टिहरी का राजा था उसके खिलाफ वो आमरण अनशन वहाँ पे में बैठ जाते हैं। 25 जुलाई 1944 को चौरासी दिनों की भूख हड़ताल के बाद उनकी मृत्यु हो जाती है। यहाँ पे श्रीदेव सुमन और सदा के लिए अमर हो जाते हैं। तो तीन मई को उन्होंने शुरुआत की थी का, उसमें कारावास में भूख हड़ताल की, आमरण अनशन की, और 25 जुलाई 1944 को चौरासी दिन के बाद वो क्या हो जाते हैं, मृत्यु को, वीरगति को वो प्राप्त हो जाते हैं। और उसके बाद उनके शव को नदी में फेंक दिया जाता है, किसी को बता भी नहीं दिया जाता है। उनके घर वालों को ही खुद लगभग छः या सात दिनों बाद कहा जाता है कि पता लगता है कि वो श्रीदेव सुमन की मृत्यु हो जाती है। और जैसे ही श्रीदेव सुमन की मृत्यु होती है तो उसके बाद क्या होता है कि जो यहाँ की जनता थी उसके मन में एक अलग ही आक्रोश उत्पन्न हो जाता है श्रीदेव सुमन की मृत्यु के बाद। और फिर वो टिहरी राजा के विरोध में पूरा जो टिहरी रियासत में जितने भी लोग थे अधिकांश क्षेत्रों में, उन्होंने वहाँ पे टिहरी राजा के खिलाफ अलग अलग जगह पे मोर्चा खोल दिया और टिहरी के राजा का विद्रोह करने लग जाते हैं। फिर यहाँ पे उसके बाद क्या होता है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जो टिहरी राज्य के राजा थे उस टाइम मानवेंद्र शाह, नरेंद्र शाह के पुत्र थे, इन्होंने शांति रक्षा अधिनियम लागू किया। अब इस शांति रक्षा अधिनियम के अंतर्गत क्या होता है कि इनका मानना था इस मतलब इस अधिनियम के तहत क्या करते हैं कि जो भी इनके खिलाफ विद्रोह करेगा उसको सीधे क्या करते थे, उस पर केस करते थे और उसको जेल भिजवा देते थे देते थे। इन्होंने सोचा कि कौन जाने यहाँ पे टिहरी की जनता से पे इसका क्या पड़ेगा, एक डर उन पे बनेगा कि हम उसके बाद जेल चले जाएंगे। लेकिन अब यहाँ पे टिहरी की जनता जागरूक हो चुकी थी, तो फिर उन्होंने वो आंदोलन वहाँ पे कंटिन्यू रखा, विद्रोह जारी रखा। और उसके बाद होता है कीर्तिनगर आंदोलन। कीर्तिनगर में होता है उन्नीस सौ अड़तालीस में। तो इसमें क्या हुआ था कि उन्नीस सौ अड़तालीस में कीर्तिनगर में यहाँ पे एक विशाल रैली उमड़ पड़ती है और इस भीड़ पर फिर सैनिक क्या करते हैं, गोलियां चला चला देते हैं। और इसमें कौन-कौन शहीद होते हैं, तो ये होते हैं नागेंद्र सकलानी और भोला राम यहाँ पे कीर्तिनगर आंदोलन में शहीद हो जाते हैं। और उसके बाद टिहरी रियासत का विलय हो जाता है एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को। टिहरी रियासत का विलय हो जाता है भारतीय संघ में। ये उत्तर प्रदेश का एक जिला बन जाता है टिहरी रियासत। तो इस प्रकार यहाँ पे टिहरी रियासत स्वतंत्र हो जाता है और वो भी सम्मिलित हो जाता है उन्नीस सौ उनचास में। वैसे भारत तो उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हो गया था, लेकिन उसके बाद वो क्या होता है कि जो टिहरी का राजा था मानवेंद्र शाह था, जो राजा टिहरी रियासत का, तो उसमें हर तरफ से प्रेशर पड़ने लग जाते हैं। एक तरफ से जो भारत का विलय पत्र था उस पर या तो वो साइन कर सकता, लेकिन अगर उसको स्वतंत्र रहना था, साइन नहीं करना तो उस पर अपने मतलब राजा ही बना रहना था, लेकिन फिर उस पर जनता का यहाँ पे जनता का जो आक्रोश था उसको उसको सहना पड़ता था। तो इसलिए उसने एक ही यहाँ पे चार वो देखा कि यहाँ पे हमें भी विलय कर देना चाहिए भारतीय संघ में। तो एक ही उसमें मार्ग बचा था, तो उन्होंने वहाँ पे यहाँ पे एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को यहाँ पे टिहरी रियासत का विलय हो जाता है भारत में उत्तर प्रदेश के एक जिले के रूप में। तो दोस्तों ये तो यहाँ पे टिहरी रियासत की पूरी मैंने आपको हिस्ट्री बता दी कि किस प्रकार यहाँ पे आंदोलन शुरू हो और किस प्रकार यहाँ पे टिहरी रियासत का विलय हो जाता है भारतीय संघ में, और किस प्रकार श्रीदेव सुमन जो थे उन्होंने किस प्रकार यहाँ पे भूमिका निभाई थी। तो इस आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो के बारे में कमेंट बॉक्स में अपने राय ज़रूर दें और आप हमें हमारे फेसबुक पेज, फेसबुक ग्रुप हमारा उत्तराखंड सामान्य ज्ञान का, उस पर फॉलो कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और सारे नोट्स आपको हमारे ऐप में मिल जाएंगे। तो आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो के बारे वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल में पहली बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।